Hello guys, welcome to green agriculture classes Ajmer. तो गाइस आज अपनी नई क्रॉप आती है अमरूद। तो आज गाइस अपन अमरूद के बारे में पढ़ेंगे। अमरूद का बॉटनिकल नेम क्या है, कौन कौन से रोग हैं, कौन सी किस्में, उन सब के बारे में गाइस अपन पढ़ेंगे। तो गाइस अमरूद का बॉटनिकल नेम की बात करूं तो अमरूद का गाइस वानस्पतिक नाम है सीडियम गुआजावा,
अभी वो
सीडियम गुआजावा।
बोर्ड जाके
तो गाइस अमरूद का बॉटनिकल नेम है सीडियम गुआजावा। और अमरूद के कुल की बात करें तो गाइस अमरूद का कुल होता है, फैमिली होती है अमरूद की, कुल या फैमिली होती है गाइस, वो होती है गाइस मिर्टेसी, मिर्टेसी फैमिली होती है। तो गाइस ये फैमिली होती है, एक तो लौंग की भी होती है गाइस और एक गाइस जामुन की भी होती है। लौंग और जामुन की फैमिली भी गाइस मिर्टेसी होती है। तो ये चीज ध्यान रखनी है गाइस, यहीं अपन क्लियर कर लो, जामुन की और लौंग की मिर्टेसी फैमिली होती है। अगला बात करते हैं गाइस अपन इसके गुणसूत्रों के बारे में। गुणसूत्र, तो गाइस इसमें गुणसूत्र जो होते हैं 2n बराबर जो गाइस इसमें द्विगुणित होते हैं वो होते हैं गाइस 22 गुणसूत्र होते हैं जो द्विगुणित होते हैं। तो गाइस ये चीज ध्यान रखना है, इसमें गुणसूत्रों की संख्या होती है 22 जो द्विगुणित होते हैं। ये चीज अपने को पता होना चाहिए, द्विगुणित होते हैं इसमें गुणसूत्र, तो ये चीज अपने को ध्यान रखना। अगर अपन इसके उत्पत्ति स्थान की बात करते हैं गाइस, उत्पत्ति स्थान, तो गाइस इसका उत्पत्ति स्थान होता है दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका,
आवाज आ रही है?
दक्षिण अमेरिका, या गाइस इसको बोल सकते हैं अपन मैक्सिको या पेरू। मैक्सिको जो है गाइस वो दक्षिण अमेरिका के अंदर आता है और अपन इसको पेरू के नाम से भी जानते हैं, जो कि आलू का उत्पत्ति स्थान है गाइस, आलू का उत्पत्ति स्थान है पेरू। ये चीज अपने को ध्यान रखनी है गाइस। अगला बात करते हैं गाइस इसके फल के प्रकार की। तो इसका फल का प्रकार होता है गाइस, फल का प्रकार वो होता है गाइस सरस या बेरी।
तुमने LIC करवा रखी क्या?
अमरूद के फल का प्रकार होता है गाइस सरस या बेरी। मैंने आपको कल बताया था, केला जब पढ़ाया था गाइस, तो केले के अंदर भी गाइस फल के प्रकार मैंने आपको सरस या बेरी बताया था। तो ये चीज भी अपनी ध्यान रखनी है। अमरूद का जो फल का प्रकार है वो गाइस सरस या बेरी होता है। आगे अपन इसके बात करते हैं खाने योग्य भाग की। तो गाइस अमरूद का खाने योग्य भाग होता है mesocarp, pericarp plus thalamus. Mesocarp इसके अंदर गुठली पाई नहीं जाती है। तो गाइस इसका जो खाने योग्य भाग माना गया गाइस, तो खाने योग्य भाग माना गया गाइस पेरिकार्प तथा थैलेमस। तो इधर लिख लो गाइस खाने योग्य भाग, खाने योग्य भाग, तो खाने योग्य भाग माना गया गाइस पेरिकार्प, Pericarp plus thalamus. Thalamus guys पुष्पासन को बोलते हैं, ये चीज ध्यान रखना। इसका खाने योग्य भाग पुष्पासन है, इसको बोलते हैं गाइस पुष्पासन, पुष्पासन प्लस मध्य फल भित्ति, मध्य फल भित्ति। तो गाइस ये चीज ध्यान रखना, इसका खाने योग्य भाग क्या है, खाने योग्य भाग है पेरिकार्प तथा पुष्पासन। तो इस चीज को गाइस अपने को ध्यान रखना। पेरिकार्प एपिकार्प को बोलते हैं, एपिकार्प है उसका ही दूसरा नाम है गाइस पेरिकार्प, ये चीज भी ध्यान रखना गाइस। एपिकार्प को पेरिकार्प बोलते हैं, ये चीज अपने को पता होना चाहिए गाइस। और मैं इसका अन्य नाम की बात करूं गाइस तो इसे उष्ण जलवायु का सेब भी बोला जाता है। तो गाइस इसके अन्य नाम की बात करते हैं, अमरूद का अन्य नाम है तो अमरूद को गाइस उष्ण जलवायु का सेब के नाम से भी जाना जाता है, उष्ण जलवायु का सेब। तो गाइस अमरूद को उष्ण जलवायु का सेब भी बोला जाता है। तो गाइस ये चीज इसमें पॉइंट के हिसाब से अपने को ध्यान रखनी है। पहला गाइस अपने को बॉटनिकल नेम याद होना चाहिए, सीडियम गुआजावा, फिर फैमिली, फिर गुणसूत्र, उत्पत्ति स्थान, फल का प्रकार, कौन अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है, खाने होगा, ये चीज अपने को याद होनी चाहिए। अब गाइस मैं बात करूं इसमें कुछ सामान्य जानकारी की, तो इसमें कुछ सामान्य जानकारी है, तो गाइस उनके बारे में अपन देख लेते हैं। तो गाइस सामान्य जानकारी की बात करूं मैं, तो गाइस अगला पॉइंट आता है इसके अंदर सामान्य जानकारी। तो गाइस जो अमरूद जो होता है वो किसका स्रोत होता है, मैंने आपको बताया केला तो गाइस कार्बोहाइड्रेट का स्रोत होता है, लेकिन अमरूद के अंदर गाइस सर्वाधिक विटामिन सी पाई जाती है, वो पाई जाती है 299 मिलीग्राम पर 100 ग्राम के अंदर। 100 ग्राम अमरूद के अंदर 299 मिलीग्राम विटामिन सी पाई जाती है, ये चीज ध्यान रखना। अमरूद के अंदर सर्वाधिक विटामिन पाई जाती है, विटामिन सी पाई जाती है, तो ये चीज ध्यान रखना। मुख्य स्रोत विटामिन सी का, विटामिन सी जो कि पाई जाती है गाइस 299 मिलीग्राम पर 100 ग्राम। तो गाइस इसका मतलब क्या है, 299 मिलीग्राम पर 100 ग्राम, इसका मतलब है गाइस 100 ग्राम अमरूद में 299 मिलीग्राम विटामिन सी पाई जाती है। ये चीज गाइस ध्यान रखना अपने को। और अमरूद की बात करूं गाइस इसमें सामान्य जानकारी, अमरूद एक ऐसा फल है जिससे जेली बनाई जाती है। जेली बनाने के लिए गाइस क्या होता है, जेली बनाने के लिए पैक्टिन की मात्रा अत्यधिक होनी चाहिए, तो अमरूद के अंदर सर्वाधिक पैक्टिन की मात्रा पाई जाती है। तो ये गाइस यहां लिख लो, अमरूद के अंदर, अमरूद में सर्वाधिक पैक्टिन पाई जाती है।
तो गाइस अमरूद में सर्वाधिक पेक्टिन पाई जाती है, तो इसीलिए इस अमरूद को जेली बनाने के लिए उपयुक्त फल माना जाता है। तो गाइस ये चीज ध्यान रखना, जेली बनाने के लिए उपयुक्त फल कौन सा, वो गाइस अमरूद। क्यों मानते हो उपयुक्त? क्योंकि अमरूद के अंदर सर्वाधिक पेक्टिन की मात्रा पाई जाती है और पेक्टिन की मात्रा से गाइस जेली अच्छे से बनती है, इसलिए गाइस जेली बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फल माना जाता है। ऐसे गाइस जैम बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फल माना जाता है सेब को। अमरूद जो है, अमरूद 17वीं शताब्दी का फल है। अमरूद को 17वीं शताब्दी के फल के नाम से भी जानते हैं गाइस। अमरूद को 17वीं शताब्दी के फल के नाम से जानते हैं। तो गाइस ये चीज ध्यान होना चाहिए, अमरूद जो है वो 17वीं शताब्दी का फल है और आंवला जो है वो 21वीं शताब्दी का फल है। ये चीज अपने को पता होना चाहिए कि अमरूद 17वीं शताब्दी का फल है, आंवला 21वीं शताब्दी का फल है। अब अगला बात करता हूं मैं गाइस इसके मृदा एवं जलवायु की। अमरूद के लिए मृदा और जलवायु कैसी होनी चाहिए? तो गाइस पहला बात करता हूं मैं मृदा की। तो गाइस मृदा जो अमरूद के लिए चाहिए होती है वो गाइस उपजाऊ बलुई दोमट मृदा। तो गाइस अमरूद के लिए उपयुक्त मृदा कौन सी मानी जाती है? वो मानी जाती है गाइस उपजाऊ बलुई दोमट मृदा। और गाइस यह अधिक क्षारीय मृदाओं में सर्वाइव नहीं होता है, अधिक क्षारीय मृदाओं में नहीं उगता है। तो इसके लिए गाइस हल्की क्षारीय मृदाएं, हल्की क्षारीय मृदाएं उपयुक्त हैं। मृदाएं जिनका पीएच होता है गाइस वो होना चाहिए 7.6 पीएच। तो गाइस इस मृदा में भी उग जाता है, लेकिन अधिक क्षारीय मृदाओं में अमरूद नहीं उगता है गाइस, ये चीज अपने को ध्यान रखनी है। और मैं बात करूं गाइस अधिक क्षारीय मृदाओं में उकटा रोग हो जाता है। तो गाइस ये पॉइंट यहाँ डबल स्टार करके लिख लो, अधिक क्षारीय मृदाओं में, अधिक क्षारीय मृदाओं में उकटा रोग हो जाता है गाइस, उकटा। तो गाइस ये चीज अपने को पता होना चाहिए। अमरूद का सबसे इंपॉर्टेंट रोग है, एक ही रोग होता है गाइस अमरूद में, उकटा रोग, जो कि अधिक क्षारीय मृदाओं के कारण होता है गाइस। तो ये अपन रोग में बताएंगे। अधिक क्षारीय मृदाओं को सुधारने के लिए गाइस अपन जिप्सम का उपयोग करते हैं। तो ये चीज अपने को ध्यान होना चाहिए। मृदा की बात करें तो मृदा ये है गाइस। और मैं बात करूं गाइस जलवायु की, जलवायु की बात करता हूं गाइस।
तो गाइस मैंने आपको बताया था इसे उष्ण जलवायु का सेब बोला जाता है। जो अमरूद है, अमरूद को उष्ण जलवायु का सेब बोला जाता है। अर्थात गाइस इसकी बात करूं मैं जलवायु की, तो इसके लिए उष्ण व उपोष्ण जलवायु उपयुक्त है। उष्ण व उपोष्ण जलवायु उपयुक्त। और गाइस मैं बात करूं अमरूद उत्पादन के लिए तापमान की बात करूं, अमरूद में अच्छे फलन के लिए तापमान की बात करूं तो गाइस तापमान होता है इसके लिए 23 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अच्छा माना जाता है गाइस। तो इसके तापमान की बात करता हूं गाइस, तो अमरूद की बढ़वार के लिए, अमरूद की बढ़वार के लिए 23 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान उपयुक्त माना जाता है। तो गाइस इसमें पॉइंट क्या है, अमरूद के बढ़वार के लिए 23 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान उपयुक्त माना जाता है। और गाइस मैं बात करूं सर्दी बात करूं गाइस, सर्दियों में रात्रि के समय तापमान 10 डिग्री सेंटीग्रेड से कम, सर्दियों में तापमान 10 डिग्री सेंटीग्रेड से कम नहीं होना चाहिए। अगर गाइस 10 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान है तो गाइस इसमें अपन पानी दे सकते हैं, या गाइस उसके चारों ओर, बगीचे के चारों ओर धुआं करके अपन उसको तापमान को नियंत्रण कर सकते हैं, ये चीज अपन कर सकते हैं गाइस। तो ये गाइस इसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो गाइस जलवायु की में इतना ही है गाइस, इसके लिए तापमान है और कौन सी जलवायु में सर्वाधिक होता है, उष्ण जलवायु से बोला जाता है, इसलिए इसके लिए उष्ण व उपोष्ण जलवायु उपयुक्त माने जाते हैं। अब मैं बात करता हूँ गाइस इसके संस्थान की, तो संस्थान कौन सा है इसके लिए? तो गाइस संस्थान है CISH Lucknow UP. तो गाइस CISH की फुल फॉर्म है Central Institute Sub Tropical Horticulture. Central Institute Sub Tropical Horticulture Institute वो है गाइस लखनऊ यूपी के अंदर उपस्थित है। तो गाइस इसके लिए संस्थान है लखनऊ यूपी। और मैं गाइस बात करूं इसके उत्कृष्टता केंद्र की, तो अमरूद उत्कृष्टता केंद्र कहाँ पे है? तो गाइस अमरूद उत्कृष्टता केंद्र है टोंक के अंदर। तो ये चीज अपने को ध्यान रखनी है गाइस। संस्थान तो है लखनऊ के अंदर और उत्कृष्टता केंद्र है गाइस वो है टोंक के अंदर। ये चीज अपने को पता होना चाहिए गाइस। उत्कृष्टता केंद्र की बात करूं अमरूद उत्कृष्टता केंद्र, अमरूद उत्कृष्टता केंद्र वो है गाइस टोंक के अंदर, अमरूद का उत्कृष्ट केंद्र टोंक माना जाता है गाइस। अब अगला बात करते हैं गाइस, अगला पॉइंट बात करते हैं वो आता है गाइस उत्पादन। तो गाइस उत्पादन में बात करूं तो अमरूद गाइस विश्व अपने भारत का चौथा ऐसा फल है जो विश्व के अंदर पहले स्थान रखता है। तो अब कौन कौन से फल हैं जो अपने भारत में पहला स्थान रखते हैं? अमरूद, आम, केला और गाइस पपीता, ये सभी गाइस उत्पादन में पहला स्थान रखते हैं भारत के अंदर। तो अमरूद चौथे नंबर का वह फल है जो कि भारत के अंदर विश्व में भारत उत्पादन में पहला स्थान रखता है भारत का। तो गाइस इसकी बात करूं विश्व में उत्पादन का फर्स्ट स्थान है भारत का। तो गाइस विश्व के अंदर उत्पादन में भारत कौन सा स्थान रख रहा है? वो रख रहा है गाइस फर्स्ट स्थान। और मैं बात करूं भारत के अंदर सर्वाधिक अमरूद कहाँ उगाए जाते हैं, तो भारत के अंदर बात करूं गाइस, भारत में सर्वाधिक उत्पादन वाला राज्य तो वो है गाइस यूपी, उत्तर प्रदेश। और गाइस उत्तर प्रदेश में भी बात करो, उत्तर प्रदेश में कहाँ सर्वाधिक होते हैं, तो उत्तर प्रदेश में गाइस ये क्षेत्र सहारनपुर, सहारनपुर यूपी। तो गाइस सहारनपुर क्षेत्र के अंदर सर्वाधिक अमरूद होते हैं गाइस, ये चीज आपने ध्यान रखना। अब मैं गाइस राजस्थान की बात करूं, राजस्थान में सर्वाधिक अमरूद कहाँ उगते हैं, तो राजस्थान में सर्वाधिक अमरूद गाइस, राजस्थान में सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला, तो राजस्थान में गाइस सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला है सवाई माधोपुर। तो गाइस राजस्थान की बात कर रहे हैं, राजस्थान में अमरूद सर्वाधिक कहाँ होते हैं, तो राजस्थान के अंदर बात करते हैं तो गाइस राजस्थान के अंदर सर्वाधिक अमरूद सवाई माधोपुर के अंदर होते हैं। और भारत की बात करते हैं, भारत में सर्वाधिक अमरूद कहाँ होते हैं, वो होते हैं लखनऊ यूपी के अंदर। और गाइस लखनऊ यूपी के अंदर भी एक मतलब स्थान है सहारनपुर, सहारनपुर है, वहां पे सर्वाधिक अमरूद होते हैं। और गाइस विश्व में भारत का कौन सा स्थान है अमरूद उत्पादन में, वो है गाइस पहला, विश्व में भारत में अमरूद उत्पादन में पहला स्थान रखता है गाइस विश्व। तो ये चीज अपने पता होना चाहिए गाइस। अब अगला पॉइंट की बात करते हैं गाइस अपन प्रवर्धन।
तो गाइस जो अमरूद का प्रवर्धन होता है, अपन व्यावसायिक रूप से अगर अमरूद का प्रवर्धन करते हैं तो व्यावसायिक रूप से तो गाइस वो होता है स्टूलिंग द्वारा। तो स्टूलिंग और एयर लेयरिंग या ढेरी विधि क्या है वो चीज अपन देखेंगे। तो गाइस जो अपन बात करते हैं व्यावसायिक प्रवर्धन, व्यावसायिक प्रवर्धन, तो अमरूद का गाइस व्यावसायिक प्रवर्धन होता है गाइस स्टूलिंग विधि द्वारा, या गाइस इसे बोलते हैं ढेरी विधि। तो गाइस स्टूलिंग या ढेरी विधि क्या है? तो गाइस जैसे, तो गाइस ये कोई अमरूद का पौधा है, इमेजिन करो गाइस। तो गाइस स्टूलिंग या ढेरी विधि क्या है? ये अमरूद का पौधा है गाइस। तो इसमें क्या करते हैं गाइस, अपन मिट्टी चढ़ाते हैं गाइस इसकी दो डालियों के ऊपर, जिससे मिट्टी से इनको दबा दिया जाता है गाइस। जहां से नोड बने होते हैं नोड से ऊपर से इनको दबा दिया जाता है। इससे क्या होता है गाइस, ये 40 से 50 दिन बाद यहां से गाइस इनकी जड़ फुटान हो जाती है और एक नया पादप तैयार हो जाता है। तो व्यावसायिक रूप से तो गाइस प्रवर्धन करते हैं अपन स्टूलिंग विधि से, और सामान्य रूप से प्रवर्धन की बात करें गाइस, व्यावसायिक रूप से करेंगे गाइस स्टूलिंग से। और अपन बात करते हैं गाइस सामान्य से, सामान्य करते हैं गाइस एयर लेयरिंग। तो गाइस व्यावसायिक रूप से तो कौन सी करेंगे ये चीज ध्यान रखना गाइस, स्टूलिंग, जो कि गाइस Jet 2018 के अंदर गाइस ये क्वेश्चन पूछा गया, अमरूद का व्यावसायिक रूप से प्रवर्धन किस विधि के द्वारा किया जाता है? तो गाइस स्टूलिंग विधि या डेयरी विधि, ये चीज ध्यान रखना। अगले आती है guys air layering, mound layering या अपन बोलते हैं हवाई। इसमें क्या करते हैं गाइस, इसमें सेम रहता है गाइस, ये कोई पौधा है,
हो गया हरिंदर सर, हो गया।
तो गाइस ये कोई पौधा है, ये पौधे की डाली है। तो इसमें क्या करते हैं गाइस, जो नोड वाला हिस्सा होता है यहां से यहां तक जैसा अपन इसको करते हैं, तो गाइस इसमें डाली को अलग नहीं करके इसकी छाल को उतार लेते हैं। छाल को उतार के गाइस यहाँ पे अपन स्पेगन मॉस घास का उपयोग करते हैं, स्पेगन मॉस घास को लपेट देते हैं, जिससे क्या होता है गाइस इसमें भी वही प्रक्रिया होती है, 40 से 45 दिन या 50 दिन बाद गाइस यहाँ से क्या होता है नई जड़ फुटान हो जाती है। तो गाइस ये क्वेश्चन पूछा गया वह कौन सी विधि है जिसके अंदर स्पेगन मॉस घास का उपयोग किया गया, वो पूछा गया गाइस Jet 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ से गाइस। ये चीज अपने को पता होना चाहिए स्पेगन मॉस घास क्या है। तो गाइस स्पेगन मॉस घास के अंदर तीन कंटेंट होते हैं, कोकोपिट होता है, नारियल की छाल होती है और गाइस थोड़ी मिट्टी होती है। तो गाइस ये चीज अपने को ध्यान रखनी है। तो गाइस स्पेगन मॉस घास है, तो यहाँ से गाइस छाल को उतार के और यहाँ पर अपन स्पेगन मॉस घास को लपेट देते हैं। फिर इसमें जड़ फुटान के बाद 40 से 50 दिन बाद इसको यहाँ से काट के और नया पौधा अपन लगा देते हैं। तो गाइस सामान्य तो इसमें ये करते हैं, लेकिन अगर व्यवसायिक पूछे तो व्यावसायिक रूप से स्टूलिंग करते हैं, ये चीज अपने को पता होना चाहिए गाइस।
अच्छा अच्छा अच्छा। नमस्कार सर।
अगर समय की बात करूँ गाइस, प्रवर्धन का समय माना जाता है तो वो माना जाता है गाइस जून जुलाई। तो गाइस प्रवर्धन के लिए उपयुक्त समय कौन सा है, वो है गाइस जून जुलाई।
मेरा
जून जुलाई के अंदर गाइस इसमें प्रवर्धन किया जाता है। ये चीज इंपॉर्टेंट है गाइस, ये चीज अपने को याद होनी चाहिए। इसका समय, प्रवर्धन का समय, ये डबल स्टार करके लिख लो गाइस, क्वेश्चन बन सकता है, अब की बार यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, कोई जरूरी नहीं है कि यहाँ से क्वेश्चन ना आए, क्योंकि समय इंपॉर्टेंट है, समय पूछे जाते हैं गाइस।
मैं
Horticulture के अंदर अधिकतर क्वेश्चन समय से आते हैं गाइस, तो ये चीज अपने को पता होना चाहिए गाइस। तो इसका समय है जून जुलाई। अगला बात करते हैं गाइस अपन पौधरोपण। तो पौधरोपण के लिए गाइस कौन सी दूरी है, कितनी दूरी फिक्स की गई है, तो वो चीज अपने को पता होना चाहिए गाइस।
तो सर मैं में
अगला पॉइंट आता है गाइस इसके अंदर पौधरोपण।
बिजनेस में जो मैंने किया उनका परिचय बनाता हूँ।
तो गाइस अगला पॉइंट आता है इसके अंदर पौधरोपण।
जो भी राजस्थान पुलिस अजमेर में है, रिक्वायरमेंट होती है इनकी सर की, तो मैं
पौधरोपण टॉपिक आता है इसके अंदर पौधरोपण। तो पौधरोपण के लिए कौन कौन सी दूरी है, अमरूद में कितनी दूरी रखे। अगर मैं बात करूं गाइस पौधरोपण के लिए, पौधरोपण का पहले तो समय अपने को यह पता होना चाहिए। तो पौधरोपण का समय होता है गाइस जून जुलाई। जून जुलाई के अंदर अपन पौधरोपण करते हैं। और गाइस पौधरोपण के लिए सामान्य दूरी की बात करता हूं मैं, तो सामान्य दूरी रखी जाती है 6 मीटर इंटू 6 मीटर। तो पौधरोपण के अगर समय की बात करता हूं गाइस, समय होता है जून जुलाई। और गाइस अगर मैं बात करूं दूरी की, दूरी होती है गाइस 6 मीटर इंटू 6 मीटर। और गाइस ये होती है are into P के रूप में। आर होता है रो, पी होता है प्लांट, प्लांट से प्लांट की दूरी और रो से रो की दूरी इतनी रखी जाती है गाइस 6 मीटर इंटू 6 मीटर। अगर मैं बात करूं गाइस सघन प्रणाली द्वारा, सघन प्रणाली द्वारा, अब गाइस सघन प्रणाली द्वारा अगर अपन पौधरोपण करते हैं तो सघन प्रणाली के लिए गाइस दूरी रखते हैं अपन। तो गाइस सघन प्रणाली की दूरी है, दूरी रखते हैं गाइस, वो रखते हैं 6 मीटर इंटू 3 मीटर। तो गाइस रो से रो की दूरी तो रखते हैं 6 मीटर और पी से प्लांट से प्लांट की दूरी रखते हैं गाइस 3 मीटर। सघन पौधा प्रणाली में गाइस रो से रो की दूरी रखते हैं 6 मीटर और प्लांट से प्लांट की दूरी रखते हैं गाइस 3 मीटर। तो ये चीज अपने को पता होना चाहिए। और गाइस इसके लिए एक वेराइटी है कम सघन प्रणाली के लिए पूसा सृजन, पूसा सृजन एक वेराइटी है। तो गाइस उसमें क्या करते हैं, उसमें are into P रखते हैं 3 मीटर इंटू 3 मीटर। तो पूसा सृजन जो वेराइटी है गाइस वो बौनी मानी जाती है। पूसा सृजन तो गाइस इसके लिए दूरी रखते हैं 3 मीटर इंटू 3 मीटर। तो गाइस पूसा सृजन के लिए 3 मीटर 3 मीटर रखते हैं। और गाइस ये इस अमरूद के अंदर अपन करते हैं मिरो और चार्डिन, मिडो और चार्डिन के लिए दूरी रखते हैं, मिरो और चार्डिन के लिए दूरी रखते हैं, वो रखते हैं गाइस 2 मीटर इंटू 1 मीटर। रो से रो की दूरी गाइस रखते हैं 2 मीटर, पी से पी की, प्लांट से प्लांट की दूरी रखते हैं गाइस 1 मीटर। तो गाइस ये इसके लिए पौधरोपण के लिए सामान्य दूरियां, ये चीज अपने को पता होना चाहिए गाइस। समय होता है इनका जून जुलाई पौधरोपण का गाइस, ये इंपॉर्टेंट है गाइस, याद रखना है। सघन प्रणाली के लिए दूरी रखते हैं 6 मीटर इंटू 3 मीटर। पूसा सृजन के लिए दूरी रखते हैं 3 मीटर इंटू 3 मीटर। मिडो और 4 दिन के लिए दूरी रखते हैं गाइस 2 मीटर इंटू 1 मीटर। ये चीज अपने को पता होता है गाइस इसके अंदर फूल एवं फलन। तो गाइस अगला पॉइंट आता है फूल एवं फलन। तो मैं बात करूं गाइस, अगर इसके मैं पुष्पक्रम की बात करता हूं तो पुष्पक्रम होता है साइमोज, साइमोज इसका पुष्पक्रम होता है गाइस। इसमें परागण जो होता है वो परपरागण होता है गाइस। फूल एवं फलन की बात करूं तो गाइस, तो इसमें जो पुष्पक्रम है गाइस, पुष्पक्रम वो होता है गाइस साइमोज। और गाइस मैं परागण की बात करूं, परागण तो वो होता है गाइस परपरागण, जो कि होता है गाइस कीटों द्वारा होता है। परागण की बात करूं तो परागण होता है गाइस परपरागण, जो कि होता है गाइस कीटों द्वारा। अब गाइस इसमें कुछ पुष्प बाहर हैं, इसके लिए गाइस 3 बहार इंपॉर्टेंट मानी गई हैं, पुष्प बहार। तो गाइस मैं बता दूं, अमरूद एक साल के अंदर 3 बार फल देता है। अमरूद एक वर्ष में 3 बार फल देता है। तो वो कौन कौन से समय देता है और अपने कौन सी इंपॉर्टेंट है वो चीज अपने को रखनी है, कौन सी अपन उसके थ्रू रखते हैं। तो गाइस ये चीज देखते हैं बाहर। तो बाहर 3 होती है गाइस। पहली होती है अम्बे, अम्बे बाहर।
वो फोन वोन आ गया होगा यार, वो एक बार वही हो गया, अभी लेफ्ट ही हो गए।
दूसरी होती है गाइस मृग बहार, मृग बहार। और तीसरी होती है गाइस हस्त बहार, हस्त बहार।
नहीं नहीं, अभी एक सेकंड पहले हुआ था, आपके बोलने के बाद ही हुआ।
अब गाइस इन तीनों के लिए क्या होता है, इन तीनों का अपने को पहले तो समय ध्यान रखना है। समय के बाद में गाइस अपने इनमें ये पता होना चाहिए कि अमरूद में अपन कौन सी बहार लेते हैं और अनार में कौन सी बहार, अनार में भी गाइस 3 बहार होती है।
नहीं, आपको
तो ये चीज अपने को पता होनी चाहिए। तो मैं बात करता हूँ गाइस अम्बे बहार की। तो अम्बे बहार का समय है गाइस जून जुलाई।
हाँ, वो फोन
मृग बहार का है अम्बे बहार का फरवरी मार्च, मृग बहार का है जून जुलाई, और हस्त बहार का है गाइस अक्टूबर नवंबर। तो अपन इनको याद कैसे रखते हैं? तो गाइस हस्तबहार अक्टूबर नवंबर में क्या होता है गाइस, सर्दी आ जाती है, तो अपन सर्दियों में क्या करते हैं, हाथों को गर्म करते हैं। तो अपन इससे ध्यान रख सकते हैं कि हस्तबहार मतलब कि अक्टूबर नवंबर। तो ये चीज अपने को ध्यान होना चाहिए, अक्टूबर और नवंबर। तो गाइस हस्तबहार क्या है, अक्टूबर नवंबर, और मृग बहार का है, मृग बहार को अपन रखते हैं जून जुलाई, जून जुलाई। और गाइस जो अम्बे बहार है वो होती है फरवरी मार्च। तो गाइस ये तीनों अपने को ध्यान रखना चाहिए बहार है। तो अम्बे बहार कब होती है गाइस, फरवरी मार्च के अंदर अम्बे बहार आती है। मृग बहार कब आती है, जून जुलाई के अंदर आती है। और गाइस हस्तबहार कब आती है, वो आती है अक्टूबर नवंबर के अंदर। अब गाइस इसमें अपन जो फलन लेते हैं, अपन जो उत्पादन, अच्छे उत्पादन के लिए कौन सी बहार उपयुक्त मानते हैं, तो गाइस अमरूद में अच्छे उत्पादन के लिए मृग बहार उपयुक्त मानी जाती है। तो गाइस क्या इसमें क्या पॉइंट बनता है गाइस, अमरूद में उपयुक्त बहार कौन सी मानी जाती है, तो अमरूद में गाइस मृग बहार को उपयुक्त माना जाता है। गाइस मृग बहार की अपने को फल लेने चाहिए गाइस, क्योंकि मृग बहार उपयुक्त मानते हैं तो इसके फल अपन को अच्छे होते हैं गाइस, और व्यवसाय के लिए गाइस ये बहार उपयुक्त मानी जाती है। लेकिन गाइस जब अपन मृग बहार लेंगे तो फिर इन दोनों बहारों को कैसे नियंत्रण करें, ये भी तो समस्या है ना गाइस, कि अपन मृग बहार को लेना चाहते हैं लेकिन गाइस अपने को अम्बे बहार और हस्तबहार को भी नियंत्रण करना है। तो इनके लिए क्या करते हैं गाइस, इनके लिए क्या करते हैं guys, NAA naphthalic acetic acid E 600 ppm की मात्रा का उपयोग करते हैं। तो गाइस NAA क्या करता है, NAA hormone का उपयोग कहाँ किया जाता है गाइस, मैंने आपको बताया था NAA hormone का उपयोग अपन फूल व फलों को जड़ाने के काम में करते हैं। तो गाइस इसके अंदर अपन फूल व फलों को जड़ाने के लिए NAA naphthalic acetic acid hormone का उपयोग कर सकते हैं। उसकी मात्रा रखते हैं गाइस अपन 600 ppm, ppm की फुल फॉर्म पार्ट्स पर मिलियन। तो गाइस इससे अपन इन दोनों बहारों को नियंत्रण कर सकते हैं और आराम से अपन मृग बहार ले सकते हैं, मृग बहार को अपन उपयुक्त मानते हैं। तो ये गाइस इसमें बहार है। और अगर अपन NAA का उपयोग नहीं करके तो गाइस इसमें और दूसरा रसायन है वो है 1 से 2% यूरिया का उपयोग करते हैं।
अगर अपन Na अपने को नहीं मिल रहा है तो 1 से 2% यूरिया के घोल का उपयोग करके गाइस अपन अम्य बहार और हस्तबहार के फूलों को चढ़ा सकते हैं, फलों को चढ़ा सकते हैं। अपने को मृग बहार के फल उपयुक्त हैं तो मृग बहार के लेने के लिए गाइस अपन इनको रसायनों का उपयोग कर सकते हैं। अगला मैं बात करूँ गाइस इसमें रोग तथा कीटों की, तो रोग तथा कीटों की बात करता हूँ गाइस मैं इसमें। तो गाइस अगला पॉइंट आता है इसमें रोग तथा कीट, रोग तथा कीट। तो गाइस इसके अंदर जो कीट है, कीट की बात कर लेता हूं। तो गाइस जो इसके अंदर कीट है वो है गाइस फ्रूट फ्लाई। कीट जो है वो है गाइस फ्रूट फ्लाई, इसे बोलते हैं गाइस फल मक्खी। फल मक्खी का इसके अंदर मेन इंपॉर्टेंट है फ्रूट फ्लाई है। अगर इसके अंदर रोग की बात करूं तो इसमें गाइस एक ही रोग होता है, वो होता है गाइस ओक्टा रोग, ओक्टा। तो गाइस ओक्टा रोग है वो किसके द्वारा होता है, रोग कारक क्या है? तो गाइस वो है कवक। ओक्टा रोग कवक के द्वारा होता है। और गाइस कौन सा कवक, कवक की प्रजाति कौन सी है? तो गाइस वो है Fusarium oxysporum, Fusarium oxysporum, oxysporum. तो गाइस वो कवक की प्रजाति है फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम के द्वारा होता है गाइस। और मैं बताया था गाइस मैंने क्षारीय मृदाओं में अधिक होता है। तो गाइस यह क्या जो है क्षारीय मृदाओं में अधिक होता है ये रोग, क्षारीय मृदाओं में अधिक। और गाइस इसका रोकथाम के लिए अपन प्रबंधन के लिए गाइस किसका उपयोग करते हैं? प्रबंधन के लिए गाइस जिप्सम का उपयोग करते हैं। तो गाइस प्रबंधन के लिए अपन किसका उपयोग करते हैं? जिप्सम का उपयोग करते हैं। और गाइस इसके प्रवर्धन के लिए एक प्रतिरोधी किस्म भी है। तो गाइस इसके प्रवर्धन के लिए प्रतिरोधी किस्म कौन सी है? प्रतिरोधी किस्म है गाइस इलाहाबाद 49, इलाहाबाद सफेदा, इलाहाबाद सफेदा, इलाहाबाद सफेदा या L49 या L49। तो गाइस इसके लिए जो प्रतिरोधी किस्म है वो है इलाहाबाद सफेदा या L49। L49 को गाइस अपन लखनऊ 49 या अपन सरदार के नाम से भी जानते हैं। ये प्रतिरोधी मूल वृंत। तो गाइस इसके लिए जो प्रतिरोधी मूल वृंत है वो है गाइस चाइनीज अमरूद। चाइनीज अमरूद का बॉटनिकल नेम होता है ना, तो वो है गाइस चाइनीज चाइनीज अमरूद। तो गाइस चाइनीज अमरूद का नाम लिख लो, वो है सीडियम फ्रीडी लियानम। तो गाइस जो अमरूद है चाइनीज, उसका बॉटनिकल नेम होता है सीडियम फ्रीडी लियानम। तो ये चीज अपने को ध्यान रखना। और गाइस जो ये चीज ध्यान रखना। अब गाइस इसके अंदर कुछ कवकनाशी आते हैं, तो कवकनाशी की बात करता हूँ। कवकनाशी, तो गाइस कवकनाशियों का उपयोग कर सकते हैं अपन। तो कवकनाशी है गाइस काली सोना, काली सोना या पूसा मृदा, इनके द्वारा भी गाइस अपन इस रोग को रोक सकते हैं। काली सोना या पूसा मृदा कवकनाशी है, इनके द्वारा अपन इस रोग को रोक सकते हैं। तो गाइस उक्टा रोग है, उक्टा रोग किसके द्वारा होता है गाइस? रोग कारक क्या है? कवक। कवक कौन सा? Fusarium oxysporum. तो गाइस कौन सी मृदा में होता है? क्षारीय मृदा में अधिक होता है। प्रवर्धन कैसे किया जाता है? जिप्सम का उपयोग करके इसका प्रवर्धन किया जाता है। प्रतिरोधी किस्म कौन सी गाइस? इलाहाबाद सफेदा या L49 या सरदार। इलाहाबाद सफेदा, लखनऊ 49, L49 या सरदार, ये सब एक ही नाम है गाइस। और गाइस मैं बात करूं प्रतिरोधी मूल प्रंत कौन सा? प्रतिरोधी मूल प्रंत है गाइस चाइनीज अमरूद। चाइनीज अमरूद का बॉटनिकल नेम होता है गाइस सीडियम फ्रेडिलिथियनम, सीडियम फ्रेडिलियोनम। और इसका जैविक प्रवर्धन करते हैं गाइस ट्राइकोडर्मा। तो जैविक प्रवर्धन भी लिख लो गाइस, जैविक प्रवर्धन,
हाँ सर, जियो के पासवर्ड के लिए वो हो रही है तो प्लान
जैविक प्रवर्धन। तो गाइस इसका जैविक प्रवर्धन करते हैं ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा द्वारा। तो ये चीज भी गाइस अपने ध्यान रखना। और गाइस इसके अंदर कवकनाशी कौन कौन से? कवकनाशी गाइस L14 कवकनाशी है गाइस, कवकनाशी काली सेना प्लस पूसा मृदा, काली सेना और पूसा मृदा कवकनाशी का उपयोग करते हैं। और गाइस मैं बता दूं दैहिक विकार, अगला पॉइंट करके गाइस दैहिक विकार। तो गाइस दैहिक विकार में आता है ब्रोंजिंग, ब्रोंजिंग। तो गाइस वैसे अगर मैं बात करूं फलों की, फलों में ब्रोंजिंग होती है वो गाइस बोरोन की कमी से होती है, लेकिन अमरूद के अंदर जो ब्रोंजिंग होती है गाइस वो जिंक की कमी से होती है। तो गाइस अमरूद के अंदर जो ब्रोंजिंग है वो होगी गाइस जिंक की कमी से, कमी से। अब गाइस इसमें कोष्टक में लिख लो बोरोन की कमी से नहीं, बोरोन की कमी से नहीं। तो गाइस ब्रोंजिंग जो है वो अधिकतर बात करें तो बोरोन की कमी से होती है, लेकिन अमरूद की बात करें तो अमरूद में होती है गाइस, वो होती है गाइस जिंक की कमी से, बोरोन की कमी से नहीं होती है। ये चीज अपने को यहाँ लिख लेनी है, क्लियर नहीं होती है। क्वेश्चन एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं अमरूद में ब्रोंजिंग, तो अधिकतर आंसर अपन बोरोन करके आते हैं क्योंकि ब्रोंजिंग बोरोन के थ्रू होती है। लेकिन गाइस यहाँ एक अपन ध्यान रखना, अमरूद के अंदर ब्रोंजिंग है वो जिंक की कमी से होती है। अगर हम बात करते हैं गाइस इसकी किस्मों की, प्रमुख किस्में, तो गाइस अगला बात करूं मैं किस्मों की, प्रमुख किस्में। तो गाइस किस्मों के लिए एक ट्रिक है, ट्रिक से अपन इसकी किस्मों को ध्यान रख सकते हैं। तो गाइस ट्रिक क्या है? तो गाइस ट्रिक क्या है? ट्रिक है लखनऊ के ललित व श्वेता ने इलाहाबाद को चित किया। तो गाइस ट्रिक से किस्म कैसे बनती है? तो गाइस लखनऊ से बनती है L49, Lucknow 49, Lucknow 49, Lalit, Shweta, Allahabad सफेदा, सफेदा और गाइस चित से बनती चित्तीदार। तो गाइस ये अमरूद की वैरायटी है, लखनऊ 49, ललित, श्वेता, इलाहाबाद सफेदा और चित्तीदार। ये गाइस अमरूद की वैरायटी है, तो इनके बारे में ध्यान रखना। अब गाइस मैं लखनऊ की L49 की बात करूं, L49, तो गाइस L49 Pune Maharashtra से विकसित की गई किस्में, वो की गई गाइस 1927 के अंदर। L49 जो किस्म है गाइस वो पुणे महाराष्ट्र से विकसित की गई, वो की गई गाइस 1927 के अंदर, ये चीज ध्यान रखना। और गाइस मैं बात करूं ललित और श्वेता, ललित और श्वेता, तो गाइस ये दोनों किस्म है, ये दोनों किस्म गाइस CISH Lucknow से विकसित है। तो गाइस ये चीज अपने को ध्यान रखना है, ललित और श्वेता किस्म है वो लखनऊ से विकसित है। और गाइस अगले आते हैं इलाहाबाद, इलाहाबाद सफेदा और इलाहाबाद सूरखा, ये दो किस्म है गाइस, ये ध्यान रखना। पहली आती है गाइस इलाहाबाद सफेदा, इलाहाबाद सफेदा, सफेदा, और गाइस एक आती है इसमें इलाहाबाद सूरखा, इलाहाबाद सूरखा। तो गाइस इलाहाबाद सूरखा ये भी किस्म गाइस किसकी है? अमरूद की है, ये चीज अपने को पता होना चाहिए। और गाइस एक आती है चित्तीदार, चित्तीदार। तो गाइस इस किस्म में क्या होता है? अमरूद के ऊपर, अमरूद के ऊपर लाल रंग के धब्बे पाए जाते हैं, लाल रंग के धब्बे। तो गाइस जो चित्तीदार किस्म है उसमें क्या होता है, अमरूद के ऊपर लाल रंग के धब्बे पाए जाते हैं, वो है गाइस चित्तीदार। अगला बात करूंगा गाइस अन्य किस्मों की, तो इसमें अन्य किस्में गाइस हिसार सफेदा, अन्य किस्में, तो गाइस इसके अंदर मेनली किस्में तो ये है, लेकिन अपन अन्य किस्मों की बात करते हैं तो इसके अंदर अन्य किस्में आती हैं हिसार सफेदा, हिसार सूरका। अन्य किस्में है गाइस हिसार सफेदा, सफेदा और गाइस हिसार सूरखा। अन्य किस्में आती हैं गाइस हिसार सफेदा और हिसार सूरखा। ये चीज गाइस अपने को ध्यान रखनी है। और गाइस मैं बात करूं संकर किस्मों की, तो संकर किस्मों में आती है गाइस कोहिर सफेदा और सफेद जाम। तो गाइस अगली बात करते हैं अपन संकर किस्मों की। संकर किस्में, तो संकर किस्में है गाइस कोहिर सफेद, ये एक आती है रश्मि, रश्मि, अर्का सूरखा। तो गाइस ये जो किस्में है ये सब विकसित किस्में, रश्मि है, अर्का सूरखा है, हिसार सफेद है, सफेद जाम है, ये चीज ध्यान रखना। अब गाइस कुछ कंफ्यूज वेराइटी है, कंफ्यूज करने वाली किस्में, उनको भी अपन लिख लेते हैं। और गाइस यहाँ लिख लो अपन अर्का मृदुला, अर्का मृदुला। तो गाइस ये किस्में हैं। अब अपन कुछ कंफ्यूज वेराइटी लिख लेंगे गाइस जो अपने को कंफ्यूज करती हैं, वो देखते हैं गाइस कौन कौन सी वेराइटी जो अपने कंफ्यूज करती है। तो गाइस वो है कंफ्यूज वेराइटी, ठीक है। तो गाइस कुछ कंफ्यूज वेराइटी है जो अपने को ध्यान रखनी होती है। तो गाइस मैं बता दूं अर्का मृदुला, अर्का मृदुला और गाइस ये एक आती है मृदुला। तो गाइस अर्का मृदुला है, पहला वर्ड क्या है गाइस ए, दूसरा वर्ड क्या है गाइस अम, अम, तो क्या बना गाइस अमरूद। तो गाइस पहली जो है अर्का मृदुला अगर आती है क्वेश्चन में, अर्का मृदुला किसकी किस्म है, तो गाइस अर्का मृदुला है अमरूद की, और ओनली मृदुला आती है तो मृदुला है गाइस अनार की। ये चीज ध्यान रखना गाइस, अर्का मृदुला किसकी किस्म है, अमरूद की, मृदुला है अनार की। ये अपने को बहुत कंफ्यूज करते हैं गाइस, क्वेश्चन कई बार आया हुआ है गाइस क्वेश्चन, क्या अर्का मृदुला किसकी किस्म है। अगली आती है गाइस एक एप्पल कलर, एप्पल कलर।
तो गाइस अगली आती है apple colour. Apple colour guys अपने को लग रही है कि सेब की वैरायटी होगी, लेकिन नहीं, ये गाइस अमरूद की वैरायटी है। एप्पल कलर अमरूद की वैरायटी जो कि गाइस Jet 2017 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है एप्पल कलर। तो गाइस अगली किस्म आती है एक बेहद कोकोनट, बेहद कोकोनट। तो गाइस कोकोनट से अपन सोचते हैं नारियल की होगी, लेकिन नहीं, ये गाइस अमरूद की किस्म है। और गाइस एक आती है नागपुर, नागपुर मेटेरिन। तो गाइस नागपुर मेटेरिन है, वो है गाइस संतरे की किस्म है, संतरा। और गाइस एक आती है नागपुर सीडलेस, नागपुर सीडलेस जो कि गाइस किसकी किस्म है, अमरूद की है। और एक आती है guys Saharanpur seedless, Saharanpur seedless, तो वो है गाइस अमरूद की। तो गाइस ये अपने को कुछ कंफ्यूज करने वाली वैरायटी है जो अपने को ध्यान होनी चाहिए। जैसे अर्का मृदुला, ये है गाइस अमरूद की किस्म है, लेकिन मृदुला वो अनार की किस्म है। ऐसी गाइस आती है एप्पल कलर, लगता है कि सेब की किस्म होगी, लेकिन नहीं, ये अमरूद की किस्म है। Jet 2017 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। अगला आते हैं गाइस बेहद कोकोनट, लगता है ये नारियल की किस्म है, लेकिन अमरूद की किस्म है। अगला आता है गाइस नागपुर मिडरेन, तो नागपुर मिडरेन है गाइस संतरे की किस्म है, लेकिन नागपुर सीडलेस है वो अमरूद की है, और सहारनपुर सीडलेस है वो अमरूद की है। तो गाइस ये कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटी, कंफ्यूज करने वाली वैरायटी जो मैंने आपको बता दी। तो गाइस आज की क्लास में बस इतना ही, अमरूद अपना खत्म होता है। तो गाइस अपन वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर पे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे अगली क्लास में। गाइस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहेंगे और आप हमसे कनेक्ट हो गाइस, और हम आपके लिए फुल मेहनत कर रहे हैं। आप भी गाइस अपने घर वालों के लिए, माँ बाप के लिए पूरी तैयारी करो गाइस। मिलेंगे अगली क्लास में, तो ठीक है गाइस, तब तक के लिए ओके।